आपके घर में कोई परेशानी घुस गई है, आप बहुत परेशान हैं, चिंताग्रस्त हैं और परेशानी भाग नहीं रही है। कोई बीमार पड़ गया है, अक्सर घर में किसी को चोट लग जाती है, अक्सर पैसों का नुकसान हो जाता है, पति पत्नी में तनाव हो जाता है, परेशानियाँ घेर कर रखी हुई, चिंता दिमाग में सता रही है। क्यों हो रहा है ऐसा? इसके पीछे एक ग्रह हो सकता है राहु। राहु ग्रह जो है वो आपको परेशान कर सकता है। देखिए, राहु अगर आपकी जन्म कुंडली में खराब है तो आपको परेशान करेगा, निश्चित तौर पे करेगा। राहु जो है वो सांप है। राहु क्या है? वो सांप है और सांप जो है वो काटता है, उसके अंदर जहर होता है। तो ऐसे ही राहु अगर खराब है तो उसका जहर आपकी जिंदगी में जरूर फैलेगा। राहु के बारे में मैं आपको एक बहुत अच्छी सी बात बता देता हूँ। जैसा कि बहुत सारे लोग सब जानते ही हैं कि समुद्र मंथन के दौरान जब अमृत बढ़ रहा था तो राहु और केतु जो थे पहले एक थे और वो देवताओं की लाइन में बैठ गया एक राक्षस और उसने अमृत पी लिया। और जैसे ही अमृत पिया वैसे ही भगवान ने सुदर्शन चक्र चलाया, क्योंकि चंद्रमा ने और सूरज ने उसकी चुगली कर दी थी कि भगवान देखो ये राक्षस है, ये भगवान देवताओं का रूप धारण करके बैठ गया है। जब तक भगवान ने अपना सुदर्शन चक्र चलाया तब तक वो पी चुका था अमृत, तो वो अमर हो गया। तो जो राहु और केतु है ना, ये पहले राक्षस थे, फिर बाद में देवताओं की श्रेणी में आ गए, लेकिन कन्वर्टेड देवता है। ये कोई शुरुआत से देवता नहीं थे, पहले तो राक्षस थे। अब राक्षस है तो राक्षस जैसी प्रवृत्ति तो रहेगी। तो राहु जो है परेशान करता है। राहु जो है वो सांप का मुँह है और सांप के मुँह में होता है जहर। तो राहु आपकी जिंदगी में जहर घोल सकता है। अब राहु क्या तकलीफ देगा? चीजों में देरी करा दे, शादी में देरी करा दे, बीमारी घर में घुसा दे, तंत्र मंत्र के प्रयोग में आप पड़ जाएँ, टेंशन, ये सारी चीजें जो हैं राहु आपको दे सकता है। आपने अपनी जन्म कुंडली को दिखाया किसी astrologer को, किसी पंडित जी को, उन्होंने कहा बेटा आपकी कुंडली में राहु बहुत खराब है, इसके लिए आपको पूजा करनी पड़ेगी, इसके लिए आपको रत्न पहनना पड़ेगा, इसके लिए ये करना पड़ेगा। अब देखिए पूजा पाठ बहुत लंबा प्रोसेस है, रत्न में पैसा लगता है, तो क्या करे आदमी, पैसा है नहीं, क्योंकि सारा पैसा तो दुख तकलीफों में खर्च हो रहा है।
और पूजा पाठ जब तक करेंगे तब तक परेशान हो जाएंगे, क्योंकि पूजा पाठ एक दिन में तो खत्म होती नहीं है और हमें चाहिए सटीक उपाय। तो आज मैं आपको राहु को शांत करने का एक सटीक उपाय बताने वाला हूं और करके दिखाऊंगा कि कैसे करना है ताकि आपसे कोई गलती ना हो। राहु कितना भी खराब क्यों ना हो आपकी जन्म कुंडली में आपके सब काम बनने लगेंगे, सब काम अच्छे से चलने लगेंगे। देखिए, ये प्रयोग जो है ये बुधवार के दिन करना होगा। सबसे पहले हम इसकी सामग्री को नोट कर लेते हैं। तो बुधवार के दिन अगर इस प्रयोग को करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। एक छोटी सी, इतनी बड़ी जितनी बड़ी मैं अभी आपको दिखाऊंगा अभी, छोटी सी बॉटल ले लें, कांच की या प्लास्टिक की, ट्रांसपेरेंट लीजिएगा, ठीक है, पारदर्शी। थोड़ा सा गंगा जल और थोड़ा सा नॉर्मल जल। और आपके घर में अगर नील है, जिससे आप लोग कपड़ों में सफ़ेदी लाते, नील है या नीली रंग की शाही है, वो भी ले लें एक बूंद, और थोड़ा सा नीला धागा और जौ, जौ के चार दाने। ये सारी चीज़ों को आप इकट्ठा कर लें। अब इन्हीं चीज़ों से ही राहु भाग जाएंगे आपके घर से हमेशा हमेशा के लिए। कैसे भागेंगे, अब मैं आपको इस उपाय को करके दिखाता हूं, बताता हूं किस तरीके से आपने इन सब चीज़ों को प्रयोग में लेके आना है ताकि आपका भी राहु आपसे दूर हो जाए। चलिए अब ध्यान से देखिएगा, जैसे मैं कर रहा हूं वैसे ही आपको करना है। तो हमने आपको बताया था कि हमें क्या-क्या करना है। देखिए, ये हमने ना एक, एक प्लास्टिक की छोटी सी बॉटल ले ली, आप भी इसी तरीके की बॉटल लीजिए, और एक साफ पानी हमने इसमें भर लिया, आधा बॉटल पानी भर लिया, या आप थोड़ा कम ज़्यादा ले सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, पानी हिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अब इस बॉटल को हमने खोला और इसमें हमने थोड़ा सा ये गंगा जल मिला दिया इस तरीके से, ठीक है जी। अब ये भर गया और गंगा जल को हमने रख लिया साइड में, ये साइड में रख दिया। अब इसके अंदर ये जो हमारे पास चार दाने थे जौ के, जौ, ये देखिए आपको मैं दिखा रहा हूँ, आप ये देखिए चार दाने जो जौ के हैं, एक दाना, दो दाना, दूसरा दाना, सॉरी दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, ऐसे अंदर डाल दिया। अब आपके पास नील हो तो नील, जैसे मेरे पास अभी यहाँ पे नील नहीं था ऑफिस में, तो मैंने ये इंक ले ली, तो इंक की एक बूंद इसके अंदर डाल दी ब्लू। अब ये देखिए पानी जो हो गया बिल्कुल नीला नीला हो गया। इस इंक को भी हमने साइड में रख लिया। अब इसको हमने बहुत अच्छी तरीके से ऐसे बंद किया ढक्कन को, और ढक्कन को बंद करने के बाद इसको ऐसे ऐसे हिला लिया। अब ये पानी एकदम ब्लू ब्लू सा हो गया, देखिए आप, देखिए ब्लू ब्लू सा हो गया, ठीक है, अच्छे से टाइट बंद किया। अब ये ब्लू धागा जो है हमारे पास, ये देखिए आप छोटा बड़ा कैसे भी ले लीजिएगा, इसकी ऐसे इसमें हमने गीठा लगा दिया ऐसे करके, ये देखिए, ठीक है ना। अब ये गीठा लगा देने के बाद एक दो गीठे पक्के से लगा दीजिए, और इसके बाद ये आप अपने घर पे जहाँ पे भी आपका घर है उसमें इसको ऐसे टांग दीजिए किसी एक साइड में, कोने में, कील में, और ताकि इसको कोई छेड़े नहीं, फेंके नहीं। अब ये जो बॉटल बन गई आपकी, जिसके अंदर चार जौ के दाने हैं, ब्लू कलर है, आधा पानी है, आधा गंगा जल है, और ये प्लास्टिक की छोटी सी बॉटल है, और ये नीले रंग का धागा है, जिसको आपने ऐसे मजबूती से बांधकर किसी कील वगैरह में आप इसको टांग दें, और इसके बाद राहु जो है आपके घर में कभी कोई तबाही नहीं मचा पाएगा। राहु आपके घर में दोबारा झांकने में नहीं आएगा और भाग जाएगा। समझ गए आप? तो इसको आप इस तरीके से कर लें ताकि आप राहु के अशुभ प्रभावों से हमेशा हमेशा के लिए मुक्ति पा सके। एक बार अगर आप अपनी जन्म कुंडली दिखा देंगे तो उससे ये बेहतर रहेगा कि हम इतना जान जाएंगे कि राहु आपको कितना प्रभावित कर रहे हैं, तो उसके लिए क्या और, और उपाय किए जा सकते हैं। ये जो उपाय है ये एक सामान्य उपाय है जो कई लोगों पे आजमाया गया और कई लोगों को इससे लाभ हुए, तो हो सकता है इसका लाभ आपको भी मिल जाए। जन्म कुंडली दिखाकर आप अगर आप अपने ग्रहों को समझेंगे और उसका सही उपाय करेंगे तो उसके रिजल्ट और भी बेहतर हो सकते हैं, लेकिन आप इस उपाय से भी काफ़ी राहत पा सकते हैं। समझ गए आप? अगर कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, गलत मत करिएगा। देख लिया आपने सारी चीज़ें कितनी आसान थी। मुश्किल से मुश्किल गंगा जल हर घर में होता है, मुश्किल से मुश्किल इसमें पाँच रुपये या दस रुपये का खर्चा आया होगा, लेकिन हजारों लाखों की पूजा रत्न के प्रयोग से आप बच गए। इस उपाय को करेंगे, दस पंद्रह दिनों के अंदर ही आपको रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे और अशुभ राहु जो है शांत हो जाएगा, आपके घर से चला जाएगा और आपको ईश्वर की कृपा प्राप्त होगी। अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह खराब हैं तो उसको सही करने का एक और उपाय है, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं, फिर जांच के बाद पता चलेगा कि कौन सा ग्रह खराब है, कौन सा ग्रह सही है। जो सही है वो सही है, जो खराब है उसके लिए उपाय किए जाएंगे, जैसे हमने राहु के किए अभी। फिर उसके बाद हम तरक्की पाएंगे।
खराब ग्रहों के साथ आपसे परेशान हो सकते हैं, धनवान नहीं बन सकते। तो इसलिए अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं ताकि आपके भी कष्ट छूमंतर हो जाए। ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। आप भी किसी दिक्कत से परेशान हैं तो उसके बारे में भी हमसे पूछिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उसका उपाय बताएंगे इसी तरीके से। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबाइए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करिए और ईश्वर का नाम लेते रहिए। राधे राधे।